हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने ये nyra style umbrella kurti बनाई है। आप देख ही सकती हैं इसका लुक, जिसके बैक में हमने डोरी लगाई है। ये देखिए, डोरी पीछे से बांधी जाएगी। और ये सामने एक मैंने ब्लैक कुर्ती भी बनाई थी इसी, उसमें वो प्लेट वाली थी और इसमें प्लेट नहीं होती है। आप देख ही सकती हैं इसका लुक कितना प्यारा आ रहा है। और इसमें हमने लेस का यूज़ किया है, जॉर्जेट फैब्रिक का यूज़ किया है। तो चलिए कटिंग और stitching शुरू कर लेते हैं। तो जिसके लिए मैंने तीन मीटर जॉर्जेट का कपड़ा और आधा मीटर मैंने सेंटून का अस्तर लिया है, जिसको मैं सिर्फ टॉप पार्ट में यूज़ करूँगी। ये तीन मीटर हमारा फैब्रिक है। तीन मीटर फैब्रिक में से कुर्ती आराम से बन के तैयार हो जाती है। कई बार कमेंट ऐसी आती हैं कि मैम ये कपड़ा ज़्यादा लगता है, इसमें उसने इतना लिया था, उसने इतना लिया था, लेकिन ये तीन मीटर कपड़े से मैंने बना के तैयार की है। तो ये देखिए, अठारह इंच मैं इसकी लंबाई ले रही हूँ और कपड़े को मैंने फोर फोल्ड करके बिछा लिया है। बंद साइड को गला आएगा, खुली साइड को आर्म होल आएंगे। सात इंच पे शोल्डर लेंगे हम अपना, इसमें बॉट नेक बनाएंगे और सात इंच पे ही अपने आर्म होल लेंगे, यानी मुड्ढे लेंगे। और अब उसके बाद यहाँ पे छत्तीस ब्रेस्ट है तो उसका फोर्थ पार्ट निकल के आता है नौ इंच और उसमें मैंने दो इंच एक्स्ट्रा लिया है, तो टोटल मैंने ग्यारह इंच लिया है। और यहाँ पे आपकी जितनी भी कमर है उसको भी फोर से डिवाइड करके उसमें भी आप लगभग डेढ़ इंच ज़्यादा ले लीजिए। तो यहाँ से हम इन दोनों पॉइंट को आपस में इस तरीके से मिला देंगे। ये देखिए, आपका जो भी साइज़ है आप उस साइज़ की इसे बना सकती हैं। अब यहाँ से हम गोलाई दे लेंगे आर्म होल के लिए खुली वाली साइड को ही। आधा इंच का शोल्डर हम डाउन कर देंगे। अभी हम क्या करेंगे कि यहाँ से हाफ इंच की गोलाई देते हुए खुली वाली साइड से, ताकि यहाँ से कोने ना निकले, और इसकी कटिंग कर देंगे। ये टॉप पार्ट की लेंथ हमने इसलिए ज़्यादा ली है, अगर हम इसमें जो हमारी स्लिट होंगी वो हमारी इसी के ऊपर डिपेंड करेंगी कि ये हमारा जो स्किन है वो ना दिखे साइड से कमर का, तो इसीलिए थोड़ा बड़ा कटता है। अब अस्तर है जो आधा मीटर, उसको हम रख लेंगे। इसको फोर फोल्ड करके रखा है अस्तर को भी, ताकि आगे और पीछे के पर्दे दोनों एक साथ निकल जाएं। अब यहाँ से हम कटिंग कर देंगे इसकी। जैसे हमने ड्राफ्टिंग कर रखी है ऐसे ही इसकी कटिंग करके इसको तैयार कर देंगे हम। ये ऊपर से भी शोल्डर को हल्का सा डाउन कर देंगे। तो ये हमारा जो टॉप पार्ट है वो कट के कंप्लीट हो चुका है। गला हम इसका बुकरम पे या पेपर पेस्टिंग पे बनाएंगे। तो यहाँ तक काम कंप्लीट। अभी हम कर लेते हैं नीचे के घेरे की। तो देखिए, तीन मीटर फैब्रिक से ही हमने टॉप पार्ट के लिए और बाजू के लिए कपड़ा अलग कर लिया है। अब जो हमारा बाकी का फैब्रिक बचा है उससे घेरा बनाएंगे। तो ये बाजू के लिए मैंने कपड़ा लिया है साढ़े आठ इंच में चौड़ाई में, बंद वाली साइड से मैंने बचा दिया है ताकि हम आगे का नेक बना सकें। लंबाई में पंद्रह का तैयार रखूँगी, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन है। खुली वाली साइड से थ्री इंच पे निशान लगाएंगे।
सात इंच पे आर्म होल लिए थे तो हम यहाँ से डेढ़ इंच ज़्यादा लेते हैं बाजू के लिए, हल्की सी गोलाई दे देंगे। यहाँ से आपकी जितनी भी फिटिंग है उसमें डेढ़ इंच और ऐड कर लें और यहाँ से इन दोनों लाइन को लाइन अप कर देंगे और इसकी कटिंग कर देंगे हम। जैसे ड्राफ्टिंग कर रखी है ऐसे ही इसकी भी कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद अब ये जो हमारा ये बंद वाली साइड से हमने फैब्रिक बचाया है उससे जो हम नेक बनाएंगे उसमें यूज़ कर लेंगे उसको। अब यहाँ से इसको कट कर देंगे हम खोल के, खोल के करना है इसको फ्रंट पार्ट में ही। तो ये हमने आगे से कटिंग कर दिया है, बाजू भी हमारी कट के कंप्लीट है। अब ये हमारे पास इतना फैब्रिक बचा है, इसमें और थोड़ा सा जोड़ के हम अपना आगे का नेक बनाएंगे। अब ये हमारे पास जो फैब्रिक बचा है, अब ये हमारा दो मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा है क्योंकि हमने टॉप पार्ट और वो कट कर लिया है। इसको ऐसे तिकोना कर देंगे हम इस तरीके से। अभी नीचे से भी जो फैब्रिक बचेगा उसमें भी हमारा नेक यूज़ हो जाएगा नेक बनाने में। अभी हम क्या करेंगे, अपने टॉप पार्ट को रख लेंगे और यहाँ से ये वाला पार्ट रख के और इसको हम उसका कमर का मेजरमेंट ले लेंगे। अब ग्यारह इंच पे हम निशान लगा देंगे पूरे ही राउंड में जितना टॉप पार्ट है। अब लेंथ में ले लेंगे, जैसे ये ट्वेंटी नाइन इंच आ रहा है तो हम पूरे में ही उनतीस इंच पे ऐसे निशान लगा देंगे, पूरा सर्कल बना लेंगे इसको, क्योंकि टॉप पार्ट भी है हमारा और ये हमारा घुटने से नीचे बन जाएगा कुर्ता हमारा, जो ये umbrella nyra style kurti होगी। अब इसको नीचे से भी कट कर लेंगे। तो नीचे से भी हमारा फैब्रिक काफ़ी ज़्यादा बच गया है, जिसको हम अपने गले वगैरह में यूज़ करेंगे। अब इसमें से हम दो पार्ट कर लेंगे, आगे और पीछे के लिए अलग-अलग, क्योंकि इसमें स्लिट बनेंगी हमारी। तो ये हमने अलग-अलग कर लिया है इसको। अब पहले गले की कटिंग कर लेंगे हम। तो यहाँ से हमने फोर फोल्ड में रख लेना है बुकरम को, ताकि हमें दोनों गले एक साथ कटिंग होकर मिल जाए। हम साढ़े तीन इंच पे गले की चौड़ाई लेंगे और जो लंबाई होगी वो हम यहाँ से साढ़े पाँच इंच पे लेंगे और एक बॉक्स बना देंगे इस तरीके से, और यहाँ से गले की शेप दे देंगे। अब कटिंग कर देंगे यहाँ से एक एक इंच का मार्जिन रखते हुए। अब यहाँ से बराबर कर लेंगे। अब ये हो गए हमारे दोनों गले। इनको हम प्रेस से चिपका के कपड़े के ऊपर तैयार करेंगे। अस्तर के कपड़े के ऊपर चिपका लिया है। अब हम क्या करेंगे कि इसको ऐसे सिल लेंगे, जो आधा इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक रखा है। अब यहाँ से सेंटर में निशान लगा के कट लगा देंगे।
अब टॉप अपना अस्तर रखेंगे, ऊपर अपना सीधी साइड से टॉप पार्ट रख के और चारों तरफ को सिलाइयाँ लगा देंगे। दोनों अटैच कर दिए, सेंटर में एक निशान लगाएंगे, कट लगाएंगे और इसको ऐसे रखेंगे। गले को पहले सेंटर से सिलेंगे, इसको बिल्कुल सेंटर से सेंटर मिलना चाहिए आपका। और फिर ऐसे घुमाव देते हुए पहले इधर से सिल लेंगे, फिर दूसरी साइड से सिल लेंगे। अब दूसरी साइड से भी सिलाई करके एक्स्ट्रा फैब्रिक को इसमें से हम कट कर देंगे और इसमें छोटे छोटे कट लगाएंगे सिलाई से अलग, आपकी सिलाई ना कट जाए ये ध्यान रखें। और फिर इसे उल्टी साइड को पलट देंगे। हमने सीधी साइड को रख के इसको सिला है। अब बड़ा नंबर करके एक सिलाई लगा देंगे, बाद में ये सिलाई निकाल के इसके ऊपर तुरपाई कर देंगे इस तरीके से। अब ये हमारा गला हो गया रेडी। ऐसे ही पीछे वाले को करना है। अब उसके बाद जो फैब्रिक बचा था उसमें मैंने थोड़ा सा और जोड़ लिया है। चौदह इंच तो इसकी चौड़ाई है और लंबाई में टॉप पार्ट के बराबर ही लिया है अठारह इंच। अब जैसे हमने बॉट नेक की कटिंग की थी साढ़े तीन इंच पे, तो इसकी चार इंच पे की है हमने इस तरीके से। और मैं इसको दो तरीके से बता दूंगी आपको कि एक बॉक्स बना के कि आप इसको डायरेक्ट भी सिल सकते हो और आप इसको ऐसे जैसे मैंने पहले ब्लैक वाली कुर्ती बताई थी वो वाला मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप वो भी देख सकती हैं। प्लेट वाली है तो ये कट हो गया, सेम इसका अस्तर कर लेंगे कट। तो मैंने इसको पहले इस तरीके से थोड़ा सा कम करना है मुझे शोल्डर वाली साइड से, तो यहाँ से मैं इसको लगभग दो इंच ही रख के और पूरा फैब्रिक कट कर दूँगी इसमें से। ये आपको ध्यान रखना है, आप इसको और भी कम मतलब डेढ़ इंच का भी रख सकते हो, मैंने दो इंच का रखा है इसको। ये कितना ही बड़ा मैंने और फैब्रिक ले लिया है, इसको सिल देंगे हम। तो यहाँ से क्या करेंगे, गले वाली साइड से लेके सिर्फ नीचे का जो बॉटम है उसको खुला छोड़ेंगे, क्योंकि वहाँ से हम इसको सीधा करेंगे। बाकी का हम पूरा ही फैब्रिक सिल देंगे, उल्टा करके रखना है अस्तर के ऊपर, ध्यान रखें आप। और इसके लिए हमने डोरी भी बना ली है, तो डोरी को हमें शोल्डर वाली साइड को रखना है, वो मैं आपको बता दूंगी कैसे रखना है उसको। पहले हमें साइडों से सिलाई लगा के इसको तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने डोरी बना ली है, इनकी लंबाई मैंने पंद्रह पंद्रह इंच ली है। अब इनको बिल्कुल बीच शोल्डर में रख के और ऐसे सिलाई लगा देंगे, इस वाले शोल्डर में भी और अंदर करके, अंदर की साइड डालनी है डोरी और फिर सिलाई लगा देनी है, क्योंकि जब हम सीधा करेंगे तो ये हमारी बाहर की तरफ आ जाएंगी। अब ऐसे ही दूसरी डोरी को भी फिक्स करेंगे इसी के अंदर यहाँ से, और बिल्कुल सेंटर के जो शोल्डर का सेंटर होता है वहाँ पे रख के सिलाई लगानी है इस तरीके से। यहाँ से सिलाई लगा देंगे इस पर। अब इनको जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है पहले हम उसको कट करके इसमें से अलग कर देंगे, गले वाली साइड से भी और जो साइड में कपड़ा निकला हुआ है वहाँ से भी। अब इसको हम सीधा कर देंगे।
तो ये देखिए अब इसको सीधा कर लेंगे हम अच्छे से और इसके ऊपर प्रेस कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसको रेडी कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे, हम इसके ऊपर ये ब्लू कलर की लेस लगाएंगे। तो ब्लू का और जो येलो का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा होता है, तो आप कभी भी कुर्ती वगैरह बनाओ तो कॉम्बिनेशन देख के ही बनाएं। अब मैं यहाँ पे ये कमूरे वाली कपड़े वाली जो लेस होती है वो वाली है, मैंने यहाँ पे लगा ली है। अब मैं ये दूसरी साइड को सेम लगा के और फिर इसके गले पे भी लगा लूँगी ऐसे ही। दोनों साइड को लग गई है। अब मैं ऐसे रख के इसके गले पे लगा दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स ये मेरा पैटर्न हो गया रेडी। अभी हम इसका भी सेंटर निकाल के यहाँ से और एक छोटा सा कट लगाएंगे। चलो ज़मीन पे रख के बताते हैं ताकि आपको समझ में आए। तो देखिए फ्रेंड्स ये हो गया रेडी। तो मैं आपको दो तरीके बताऊंगी कि आप चाहें तो इसको, क्योंकि ये हमारा बिल्कुल जितना है उतना रखने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा निकला हुआ है उसको इसमें से यहाँ से कट कर देंगे। आप चाहें तो इसको ऐसे भी सिल सकती हैं इसी के साथ, आप चाहें तो इसको बांधने वाला भी रख सकती हैं। तो मैंने इसको बांधने वाला रखा है। अब यहाँ से हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दिया है। अब इसका सेंटर निकालेंगे हम यहाँ से ऐसे और पिन लगा देंगे। फिर ये देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे रख के पिन लगा दी है। अब मैं क्या करूँगी कि जो सिलाई है वो मुझे यहाँ से जहाँ पे मैं पिन लगा रही हूँ वहीं तक लगानी है। ये देखिए मैं यहाँ से एक दो पिन लगा दूँगी ताकि जब हम सिलाई करें तो अब यहाँ से हमने इसको कर लेना है अंदर और तब इनका शोल्डर जोड़ना है। ध्यान रखें इसको अंदर करके तब हमें शोल्डर जोड़ना है। यहाँ से शोल्डर जोड़ के बाजू लग जाएंगी, फिटिंग हो जाएगी इतने इतने में जो हमने नौ इंच पे निशान लगाया था। अब ये फिटिंग का हो गया कंप्लीट। अब ये बॉटम पार्ट है हमारा, नीचे का घेरा है। इसको साइडों से ऐसे इसकी स्लिट को यहाँ से मोड़ना है और नीचे से बॉटम से मोड़ना है। ये देखिए ऐसे दोनों ही, दोनों को ही सेम मोड़ना है। तो चलिए शोल्डर जोड़ लिया है। अब इसमें बाजू जोड़ लेंगे। तो बाजू को उल्टा करके रख लेंगे सीधी साइड को। पहले टॉप पार्ट अपना रेडी कर लेंगे। टॉप पार्ट रेडी करने के बाद इसका जो घेरा है वो अलग से इसमें अटैच होगा और बाजू वगैरह को खींचना नहीं है बिल्कुल भी, बस आराम से ऐसे पकड़ते हुए पूरे ही अपने बाजू पे हम लगा दें, इसको आर्म होल के ऊपर लगा देंगे। तो यहाँ तक मैंने कर ली है बाजू कंप्लीट। नीचे से बॉटम को मैंने डेढ़ डेढ़ इंच मोड़ दिया है, फिटिंग दे देंगे नीचे तक इसमें और ये कुर्ती हमारी तैयार हो जाती है। ये मैंने जॉर्जेट का फैब्रिक लिया है जो काफ़ी अच्छा फैब्रिक है और एक प्लेन में आता है, एक थोड़ा प्रिंट में आता है। तो ये प्रिंट वाला फैब्रिक है। अब मैंने ये जोड़ दिया है। अब मैं क्या करूँगी कि दूसरी साइड से फिटिंग कर लूँगी। दोनों साइड को फिटिंग हो गई कंप्लीट। अभी ये घेरा है जो मैंने बताया था ना, साइडों से मोड़ना है अपने चाकों को, जो हमारी कुर्ती के चाक हैं। तो जैसे हम नॉर्मल कुर्ती के मोड़ते हैं सेम उसी तरीके से। तो फिटिंग होने के बाद हमारा डेढ़ डेढ़ इंच कपड़ा दब गया, ठीक है। तो इतना ही हमें लगभग एक इंच से ज़्यादा इधर मोड़ देना है, एक इंच से ज़्यादा उधर मोड़ देना है। तो ये हमारा बिल्कुल बराबर आ जाएगा। जितना हमारा टॉप पार्ट में गया इतना ही इसमें मुड़ जाएगा। फिर भी आप बाई चांस आपका ये घेरा ज़्यादा बैठ रहा है तो आप उसके ऊपर एक सिलाई लगा लें। तो मैं आपको तरीका बता दूँगी। अब दूसरी साइड से भी सेम ऐसे ही मोड़ लेंगे और जो दूसरा पार्ट है उसको भी हमें ऐसे ही तैयार करना है और फिर नीचे का बॉटम मोड़ देंगे और इसके ऊपर भी हम लेस लगाएंगे, बैक में भी और फ्रंट में भी। अब पहले इसको हम सिंगल मोड़ेंगे क्योंकि इसको एक बार में मोड़ेंगे तो इसमें झोल आएगा। तो पहले मैं इसको सिंगल मोड़ लेती हूँ, फिर उसके बाद इसको डबल मोड़ दूँगी। तो पूरे ही बॉटम को सिंगल और डबल करके हम ऐसे मोड़ लेंगे। ये देखिए, अगर आप नीचे बॉटम पे लेस नहीं लगाना चाहती हैं तो आप इस पे पीको कर सकती हैं। पीको से और अच्छा लुक आता है, जो प्लास्टिक वायर होता है अगर उससे पीको करेंगी। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ से ये लेस को लगाएंगे, कमूरे वाली साइड को अंदर रखेंगे और किनारे वाली साइड को बाहर की तरफ रखेंगे। दोनों साइड को और बॉटम पे हम लगा देंगे इस लेस को। एक्स्ट्रा लेस को कट करते हुए यहाँ से इसको पक्का कर देंगे। दूसरी साइड को भी सेम लगा देंगे। ये देखिए, ये वाली साइड को भी हम ऐसे ही लगा के इसको तैयार कर देंगे। ध्यान रखें दोनों का मुंह आमने सामने होना चाहिए लेस का, उल्टे सीधे का ध्यान रखें आप। अब पूरे में लगा देंगे इसको। अब ये हो गया हमारा कंप्लीट। अभी फ्रेंड्स हम इसको जोड़ेंगे। तो जोड़ना इसको सिंपल ही है, कुछ नहीं करना है। पहले आप या तो आप नाप के देख लीजिए। तो ये देखिए, ये एकदम परफेक्ट है। अगर बाई चांस आपका घेरा बड़ा बैठ रहा है तो एक सिलाई लगा के और फिर सिलाई सिर्फ छोटा हो गया है तो उस सिलाई को थोड़ा सा खींच दें ताकि वो बराबर आ जाए लेवल में। तो आप इस तरीके से भी कर सकती हैं। वैसे अगर हम फिटिंग अच्छे से करते हैं, बस दोनों पार्ट को ऐसे एक दूसरे के साथ अटैच कर देंगे। मैंने एक पार्ट जोड़ लिया है, दूसरे को सिंपल ही जोड़ लेंगे, कुछ नहीं करना होता उसके बाद इसमें। तो ये देखिए, ये मैंने जोड़ लिया है। अगर फिर भी आपको कहीं पे कोई डाउट होता है तो नीचे कमेंट करके बताइएगा। जैसे मैंने पूरी कोशिश की है आपको अच्छे से समझाने की। तो देखिए कितना प्यारा लुक आ रहा है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।